नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पर। और आज की इस video में हम बात करेंगे, अगर आप भी Paytm पर अपनी आईडी बनाना चाहते हो, यानी आप अपना Paytm पर नया अकाउंट क्रिएट करना चाहते हो, तो आज की इस video में हम आपको बताएंगे कि Paytm पर एक नया अकाउंट कैसे बनाया जाता है। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं तो इस video को पूरा ज़रूर देखें और इस video को देखने के बाद आपकी आईडी बन जाएगी। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल में Paytm को डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर से, और प्ले स्टोर से डाउनलोड करने के बाद आपको सिंपल इसको ओपन कर लेना है। तो हम इसको वहाँ पे ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे ओपन करने के बाद यहाँ पे कहेगा आपका मोबाइल नंबर पूछेगा, तो यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देना है। ध्यान रहे आपका जो नंबर है वो आपका उसी फ़ोन में होना चाहिए जिसमें आप Paytm इस्तेमाल कर रहे हो। तो यहाँ पे हम अपना जो नंबर है वो डाल देते हैं, वो हमारा इसी फ़ोन में है और आप इस बात का ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे नंबर हम एंटर कर देते हैं nine eight seven zero five nine two eight one three. फिर आपको यहाँ पे मिलेगा प्रोसीड सिक्योरली, आपको इस वाले ऑप्शन पे टच करना है। थोड़ा सा आपको वेट करना है यहाँ पे, और यहाँ पे आपसे सिम सिलेक्ट करने को कहेगा कि आपकी सिम कौन सी है, पहली या दूसरी, यानी आपने जो नंबर एंटर करा है वो कौन सी सिम है। तो यहाँ पे हमारी दूसरी वाली सिम है, तो हम दूसरी वाली सिम को सिलेक्ट करेंगे। ऊपर नंबर भी दिखा रहा है, आप देख सकते हैं। तो आप इस बात का ध्यान ज़रूर रखिएगा। तो हम दूसरी सिम सिलेक्ट करते हैं और नीचे आपको मिलेगा प्रोसीड। प्रोसीड पे आपको टच करना है। प्रोसीड पे टच करने के बाद थोड़ा सा टाइम लेगा और यहाँ पे आपका जो नंबर है उसी मोबाइल में होगा, तो ये ऑटोमेटिक वेरीफाई ले लेगा। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा इंतज़ार कर लेना है। मैं आपको बता दूं कि कभी-कभी ये काम नहीं करता है, तो आपको क्या करना है, आपको थोड़ा ऐसे एरिया में चले जाना है जहाँ पे नेटवर्क आ रहे होंगे। तो यहाँ पे हमारे नेटवर्क आ रहे हैं, हम चेक करते हैं कि ये वैलिडेट होता है कि नहीं, वेरीफाई लेता है कि नहीं। अगर वेरीफाई नहीं लेता है तो टेंशन की बात नहीं है, इसमें एक और तरीका है वेरीफाई लेने का। देखिए यहाँ पे वेरिफिकेशन तो फेल हो गया है। यहाँ पे आपको मिलेगा कंटिन्यू विद ओटीपी, इस पर टच करें। फिर आपका जो नंबर है उस पर एक ओटीपी आएगा, तो यहाँ पे ओटीपी 30 सेकंड के अंदर आ जाएगा, तो ये ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा जो ओटीपी है हम उसका इंतज़ार कर लेते हैं। कभी कभार ओटीपी देरी से आता है, और एक बात का ध्यान रखिएगा, आप यहाँ पे ओटीपी मैनुअली नहीं डाल सकते हैं, आपको जो ओटीपी है वो अपने आप ही वेरीफाई ये करना पड़ेगा, यानी जो एप्लीकेशन है वो अपने आप ही वेरीफाई कर लेगा। तो यहाँ पे हम करते हैं और यहाँ पे हमारा जो ओटीपी है वो आ चुका है। फिर आपके पास ऐसा पेज आएगा, यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन आएंगे, प्रोसीड टू क्रिएट अकाउंट, आपको इस वाले पे टच करना है और इस पे टच करने के बाद थोड़ा सा आपको टाइम लेना है।
टाइम लगने के बाद यहाँ पे आपको मिलेगा लिंक बैंक अकाउंट। अगर आप लिंक करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, पर यहाँ पे फ़िलहाल हम इसे लिंक नहीं करेंगे। नीचे वाले ऑप्शन पे हम यहाँ पे टच कर देंगे। टच करने के बाद आपके पास ऐसा पेज आ सकता है। आप यहाँ पे केवाईसी अपनी एक्टिवेट कर सकते हैं हाथों हाथ, अगर आप करना चाहते हैं तो कर दीजिए। तो फ़िलहाल हम इसे यहाँ पे एक्टिवेट नहीं करेंगे। तो अगर आप एक्टिवेट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको कुछ डिटेल फिल करनी होगी, तो यहाँ पे आप फिल कर दीजिए। तो इसके बाद हम इसे फ़िलहाल स्किप कर देते हैं और स्किप करने के बाद यहाँ पे आपका जो Paytm अकाउंट है वो बन चुका है। और यहाँ पे आपका जो ऊपर की तरफ ऑप्शन है यहाँ पे बैंक अकाउंट ऐड करने के लिए आ रहा है। आप अपना बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे आपका नंबर दिखाई देगा। नंबर दिखाने के बाद सब कुछ डिटेल यहाँ पे शो करा देगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें।